हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो आपके समक्ष प्रस्तुत करने जा रहा हूँ वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। जो बच्चे कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। इसमें एमसीक्यू के अंतर्गत आपके समक्ष क्वेश्चन रहेगा जो हर एक एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण रहेगा। चाहे आप एसएससी के एग्ज़ाम दे रहे हो, चाहे यूपीएससी के एग्ज़ाम दे रहे हो, तो काफ़ी महत्व रखेगा। चलिए देखते हैं हमारा आज जो है एमसीक्यू क्या कहता है। यहाँ पर हमारे समक्ष अगला क्वेश्चन आ गया है, काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन है कि विद्युत आवेश के प्रभाव की दर को क्या कहा जाता है? जो विद्युत आवेश के प्रभाव होते हैं उसको हम क्या कहते हैं? क्या हम उसे विद्युत क्षमता कहते हैं, या बी विद्युत चालकता कहते हैं, या सी विद्युत धारा कहते हैं, या इनमें से कोई नहीं? क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर है, आप अपना आंसर जो है लिख सकते हो, काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा क्योंकि यहाँ पर तो आपको आंसर दिखेगा नहीं क्लियरिटी के साथ, वो तो मेरे आवाज़ से ही आपको पता लगेगा कि आंसर इसका क्या है। तो ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है। जो बच्चे अगर समझदार हैं, पहले इसको म्यूट करके जो है सारे वीडियो देख के पढ़ के अपने नोटबुक पे आंसर लिख सकते हैं और बाद में जब है इसको म्यूट को ख़त्म करके जो है पूरा आंसर को समझ सकते हैं। तो ये आपके लिए कहते हैं ना, एक सोने पर सुहागा हो जाता है, ऐसा ऑप्शन आपको कहीं नहीं मिलता है। ठीक है, तो आप यहाँ पर क्वेश्चन का आंसर लिख चुके होंगे। देखिए, विद्युत आवेश के प्रभाव की दर को हम क्या कहते हैं? जनरल क्वेश्चन है। विद्युत क्षमता तो हम नहीं कह सकते क्योंकि विद्युत आवेश की बात किया जा रहा है। ठीक है, विद्युत चालकता भी नहीं कहेंगे। विद्युत आवेश के प्रभाव की दर को हम हमेशा विद्युत धारा कहेंगे। आप ऑप्शन सी के साथ जा सकते हो, विद्युत धारा, क्योंकि विद्युत आवेश को हम विद्युत धारा के नाम से जानते हैं। इसको सी ऑप्शन आपका सही है, आप सी ऑप्शन के साथ जा सकते हो। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपके समक्ष आ गया होगा। क्वेश्चन है, विद्युत धारा के मापने के लिए कौन सा उपकरण का हम उपयोग करते हैं? जो विद्युत धारा है उसको मापने के लिए हम किस उपकरण का उपयोग करते हैं? ए एमीटर का उपयोग करते हैं, बी ग्लोबोनोमीटर का उपयोग करते हैं, सी वोल्ट मीटर का उपयोग करते हैं, डी पेंट पेंटेस्टोमीटर का उपयोग करते हैं। क्वेश्चन क्लियर है कि विद्युत धारा को मापने के लिए हम किस उपकरण का उपयोग करते हैं। आप अपना आंसर लिख सकते हो। ठीक है, लिख लोगे तो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा, आपकी समझ जरूरी है। ठीक है, तो विद्युत धारा को मापने के लिए हम उपयोग किस उपकरण का उपयोग करते हैं?
तो जरना सी बात है दोस्तों, अगर विद्युत धारा के मापोगे तो किससे मापोगे? जरना सी बात है, विद्युत धारा न तो ग्लो क्रोनोमीटर से मापी जाती है, न तो वोल्टेज मीटर से मापी जाती है, न पोटेंशियोमीटर से मापी जाती है, यानी इसका ऑप्शन ए सही है। हमेशा विद्युत धारा को हम जो है एम मीटर से मापते हैं, यानी ए ऑप्शन आपका सही है। विद्युत धारा को हम एम मीटर से मापते हैं, तो एम मीटर आपका सही है, आप एम मीटर पे जा सकते हो। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है हमारे समक्ष। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन बहुत ही क्लियर है कि कि तांबा धातु की प्रतिरोधकता निम्नलिखित कारकों में से केवल एक पर निर्भर करती है, वह कारक कौन सा है? क्वेश्चन समझ गए? जो तांबा धातु होती है, तांबा यानी कॉपर वायर, तांबा धातु यानी कॉपर वायर की प्रतिरोधकता किस पे निर्भर करती है? क्या वो लंबाई पर निर्भर करती है, कि बी मोटाई पर निर्भर करती है, कि सी तापमान पर निर्भर करती है, या डी अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर निर्भर करती है? क्वेश्चन यहाँ पर क्लियर है, समझने वाली है कि जो जो तांबा होती है यानी कॉपर के वायर होते हैं, उसकी प्रतिरोधकता किस कारक पर निर्भर करता है, कौन से कारक है जिस पर निर्भर करता है? तो आप अपना आंसर सोच लिए होगे, लिख भी लिए होगे। देखिए, अगर तांबा धातु की प्रतिरोधकता की हम बात करें तो वो तो लंबाई पे नहीं डिपेंड करती है, लंबाई का यहाँ पर कोई लेना देना नहीं है। बात करें अगर तांबा की तार की मोटाई, तो कहीं हद तक मोटाई जो है यहाँ पर निर्भर नहीं करता है। अगर हम अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल की बात करें तो तांबा की धातु की प्रतिरोधकता जो है इस पर निर्भर नहीं करेगा, ये कारक नहीं हो सकता है। विद्युत धारा की जो तार होती है उसमें से विद्युत धारा प्रभावित होती है किसी भी तांबे के धातु में, यानी तांबा धातु की प्रतिरोधकता जो है जनरली सी बात है तापमान पर निर्भर करेगा, यानी ऑप्शन आपका सी सही है कि तांबा धातु की प्रतिरोधकता जो है तापमान पर निर्भर करेगा, तो आप सी ऑप्शन के साथ जा सकते हो, तापमान इसका सही आंसर है, यानी सी ऑप्शन आपका सही गया। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपके समक्ष आ गया होगा, ये क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन है, जब एक चार ओम अवरोधक को हम 12 वोल्ट बैटरी के टर्मिनल से जोड़ा जाता है तो प्रति सेकंड प्रतिरोधक से गुजरने वाली कुलाम की संख्या होती है। क्वेश्चन यहाँ पर डायरेक्ट है, आसान है, कोई इस क्वेश्चन में खासियत इतना अधिक नहीं है, ये बहुत ही ईजी है, लेकिन जिन बच्चों ने जो है अच्छे से नहीं पढ़ा होगा उनके लिए बहुत ही टफ है। तो जनरल सी बात है, सबसे पहली तो बात यहाँ देखिए कि जब एक चार ओम अवरोधक को अगर हम 12 वोल्ट बैटरी के टर्मिनल से जोड़ते हैं तो प्रति सेकेंड प्रतिरोधक से गुजरने वाली कुलाम की संख्या क्या होगी। हमें कुलाम की संख्या पूछ लिया है कि पर सेकेंड कुलाम की संख्या क्या होगी।
तो इसके लिए आप अपना आंसर सोच लिए होगे, आप भी कैलकुलेशन कीजिए, मैं भी करने की कोशिश करता हूँ। देखिए, सबसे पहली बात तो आपको पता ही होगा कि ओम्स लॉ क्या कहता है। ओम्स लॉ कहता है V is equal to I R, यानी वोल्ट जो होती है करेंट और रेजिस्टेंस के बराबर होती है, यानी V is equal to I R. तो जनरल सी बात है, हमारे समक्ष यहाँ क्या क्या गिवन है, यहाँ हमें गिवन दिया हुआ है, सबसे पहले तो वोल्टेज दिया हुआ है, 12 वोल्ट की बैटरी से जुड़ी हुई है, तो वी हमें गिवन है। दूसरा है पर अवरोधक यानी प्रतिरोध डिस्टेंस यानी आर हमें गिवन है, तो हमें करंट हमसे पूछ लिया है, तो I is equal to किसके बराबर होता है, I is equal to V upon R. तो वी हमारा कितना है 12 वोल्ट और डिस्टेंस कितनी है 4। अब 4 को 12 को काट दीजिए, कितना बचेगा हमारे समक्ष, हमारे समक्ष सिर्फ रह गया 3। अब 3 हमें आ गया है तो इसका मतलब बी ऑप्शन सही होगा। यानी देखा जाए जब इसकी कुल जो होगा कुलामों की संख्या जो होगी 3 कुलाम पर सेकेंड, तो इसका ऑप्शन जो है बी सही है। आप बी ऑप्शन के साथ जा सकते हो, बी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही है। क्वेश्चन है, संभावित अंतर को मापने के लिए उपयोग किए जाने वाले उपकरण को हम क्या कहते हैं, यानी सम विभवांतर, यानी पोटेंशियल डिफरेंस को नापने के लिए उपयोग किए जाने वाले उपकरण को हम क्या कहते हैं। समांतरण, समांतरण को मापने के लिए हम किस उपकरण का उपयोग करते हैं, क्या पेंटोमीटर का उपयोग करते हैं, या बी एम मीटर का उपयोग करते हैं, या गैल्वेनोमीटर का उपयोग करते हैं, या डी वोल्ट मीटर का उपयोग करते हैं। क्वेश्चन यहाँ पर क्लियर है, समझ वाली है, आप अपना लगा सकते हो दिमाग। देखिए, पोटेंशियल डिफरेंस को नापने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं, हम एम मीटर का तो उपयोग करते नहीं है, क्योंकि हम पहले ही एम मीटर के बारे में जान चुके हैं, एम मीटर का उपयोग तो होती नहीं है। अगर पोटेंशियल डिफरेंस की बात करें यानी विभवांतर की बात करें, विभवांतर को मापने के लिए सदैव ही हम वोल्ट मीटर का उपयोग करते हैं, तो इसका मतलब ऑप्शन डी सही है। आप ऑप्शन डी के साथ जा सकते हो। ऑप्शन डी जो है वोल्ट मीटर, विभवांतर को नापने के लिए हम वोल्ट मीटर का उपयोग करते हैं। ठीक है, देखिए दोस्तों यहाँ पर जो होती है विभा, विभा, विभावित अंतर यानी विभवांतर यहाँ बात किया जा रहा है। ठीक है, तो आप कंफ्यूज मत होना, विभवांतर को एक साथ ही बोलना, काफ़ी क्लियरिटी रहेगी।